मुवीज तो अपने बहुत देखी होगी लेकिन आज मैं आपको बताने जारा हूँ पांच ऐसे मुवीज के बारे में जो आपकी जिन्दगी को बदल कर रख देगी जब भी आप इन मुवीज को देखने बैठेंगे आपको बहुत कुछ सिखने को मिलेगा इसलिए मेरी सलाय की जब भी इन मुवीज को देखने को बैठें अपने साथ एक कौपी और पेंच जरूर लेकर बैठें और जो भी कुछ सिखने को मिलता है उससे लिखते जाए पहली मुव का नाम है दवार्ग जो की बहुत इंस्पायरी मुवी है ये फिलिप पेटिक के लाइप से इंस्पायर मुव है जो फ्रांस में रहते थे और बचपन से ही उन्हें केवल पर चलने का बहुत सोग था जैसे जैसे वो बड़े होते गए उनका ये सोग भरता गया एक दिन उन्होंने टूइस्ट टावर की फोटोज देख लिए हैसला किया कि मैं इस टावर पर वायर वाक करूंगा उनीसो चोगतर में टूइस्ट टावर दुनिया के सबसे उची मालते में से एक थी 2001 में आप सभी को पता होगा कि अलाधिन ने इनी विल्डिंग पर हमला करवाया था और इन्हें खत्म कर दिया उस समय ये बात सोच पाना भी और संभव था लेकिन इस मूवी को देखने से आपको ये पता चलेगा कि कैसे किसी भी वो संभव चीज को संभव बनाया जाता है उस विल्डिंग पर किसी को जाने की परमिसन नहीं थी लेकिन उन्हों इन दोनों विल्डिंग्स के बीच में वायर डाला और उस पर वाक करके दिखाया आपको पता चलेगा कि ऐसे समय में कौन-कौन आपका साथ देता है और कौन-कौन साथ नहीं देता है और कैसे संगर्श करके सफलता प्राफ्त होती है दूसरी मूव का नाम है पिस्फूल जो की डल मिल्मन के लाइफ से इनस्पायर है जो की एक जिमनास्त थे वालिवूड की थ्री इडियाट मूवी आपने जरूर दे कई होगी इस मूवी के हर एक सिन से आपको कुछ नकुछ सिखने को मिलता है Peaceful Warrior भी एक ऐसी ही मुवी है जिनके हर एक सिन से कुछ न कुछ आपको सिखने को मिलेगा जिनकी में हर एक बेक्ती Destinator पर जाने की बहुत जल्दी करता है और उस शकर में वो जर्नी का मजा लेना भूल जाता है लेकिन इस मुवी में आप जर्नी का मजा लेना सीख पाएंगे इस मुवी में आप देखेंगे कि एक लड़का अपने आपको बहुत परफेक्ट मानता है उसे लगता है कि इस पूरी दुनिया में उससे जदा परफेक्ट कोई नहीं है जब तक कि वो एक बुरे ब्यक्टी से नहीं मिलता वो बुढ़ा ब्यक्टी उस लड़के से भी ज़एदा परफेक्ट होता है और वो सारी चीज़े कर सकता है जो कि उवा लड़का सोच भी नहीं सकता एक बार उस लरके का बहुत ही ज़्यादा important competition होता है और competition से ठीक पहले उस लरके का accident हो जाता है जिसमें उसके हाथ पेर सब तूड़ जाते हैं और वो किसी लायक नहीं राता उसके बाद उसकी पूरी जिंगी बदल जाती है एक बार आप सभी इस movie को जरूर देखिएगा तिसरी movie का नाम है Invictus जो की निलसन मंडेला के life से इंस्पायर है आज भी रंग भेद दुनिया के लिए कितनी बड़ी समस्या है ये आप सभी बहुत ही अच्छेत से जानते हैं इस movie में आपको पता चलेगा कि कैसे एक इनसान 27 साल जेल में रहा उसके बाद 24 साल की उम्र में जेल से बाहर निकल कर वो साओत अफरीका का पहला और सर्वेत परसिडेंट बना उसके बाद साओत अफरीका का भविस्थ ही बदल दिया कई लोग अपने जिन्गी में बहुत कुछ खत्म हो जाने के बाद कभी पढ़ियास नहीं करते जिन्गी में आगे बढ़ने के लिए ये movie आपको inspire करीगे कि जिन्गी में यदि सब कुछ खत्म हो जाए उसके बाद भी आप एक नई जिन्गी की सुरुत कर सकते हैं चोथा पिक्चर का नाम है जिनियस अलवस्टाइन, चोथी मूव एक मूवी नहीं, बलकि एक सिरीज है, जो कि आपको नेट जीओ पर देखने को मिलेगी, अलवट एस्टाइन एक बहुत ही महान बेक्ती है, लेकिन उस महान बेक्ती को बनाने के पीछे किन किन लोगों का क्या आप जानते हैं, कैसे उनकी वाइप ने उन्हें एक महान बिग्यानिक बनाने में बहुत मदद की, लेकिन बाद में अलवस्टाइन अपनी ही पतनी को छोड़ दिया, कैसे जब वो पहला इंट्रेस्ट एक्जामनेसन देने गए तो वो फैल हो गए, और उसी एक्जाम को देने के लिए उन्हें एक साल का इंदिजार करना पड़ा, ये सब आपको इस सीरीज से पता चलेगा, आपने सुना होगा कि खुद गलतियां करने से अच्छा है, दुसरों की गलतियों से सीख लो, इस सीरीज को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आपने जीवन मे आप कौन-कौन सी गलतियां कर रहे हैं, और जीवन में उन गलतियों को कभी नहीं करना चाहेंगे, पाच्वी मूब का नाम है The Social Network, दुनिया ने बिलगर्स का नाम सुना होगा, इस्टीब जॉप्स का नाम सुना होगा, फिर वारियन बफेट का भी नाम सुना होगा, ये जोकरबग की सबसे अमीर आदमी बनने की कहानी है, सिर्फ 20 साल की उम्ह में मार्क जोकरबग ने एक ऐसा अपनी के सन बनाया, जो आने वाले समय में पूरी दुनिया में छा गया, लेकिन उसको बनाते समय कौन-कौन सी दिक्कते आई, उन्हें क्या क्या करना पड़ा, इस म कमेंट करके बताईएगा कि ये पांचों में से आपको सबसे बेस्ट कौन सा मुवीज लगा, तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को सेर कीजिए, तो मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए सानिंग सुक्सेसलाइब